हेलो डियर्स, आज के इस वीडियो में देखेंगे समसामयिकी घटनाक्रम, खेलकूद, देश विदेश से रिलेटेड महत्वपूर्ण करंट अफेयर। जैसे कि आप लोग को पता है कि आप लोग का जो छात्रावास अधीक्षक का एग्जाम होने वाला है, इसमें ये 20 प्रश्न पूछा जाएगा, 20 नंबर का, इसलिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और समसामयिकी घटनाक्रम आप लोग के प्रायः हर एग्जाम में पूछा जाएगा। जो अभी सीजीपीएससी के द्वारा भृत्य का निकला है, प्यून का निकला है, इसमें भी आप लोग का पूछा जाएगा, ठीक है। एडीओ के में भी पूछा जाएगा, इसलिए ये क्या है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये पार्ट वन है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोग इस चैनल पे न्यू हैं, उन लोग लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें और उसको ऑल में रखें, ठीक है, ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन जल्द से जल्द प्राप्त किया जा सके। और याद रखना, ये जो समसामयिकी घटनाक्रम से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर जो कि सेलेक्ट किया गया है, वो आप लोग के सीजीपीएससी जो प्यून का निकाला गया है वैकेंसी, एडीओ का, Hostel Warden का, और जितना भी स्टेट लेवल, ठीक है, स्टेट लेवल वैकेंसी निकलेगा उसके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जितने भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उन लोग बिना स्किप किए हुए ज़रूर देखिएगा और इसका जो भी एनालाइज होगा, ठीक है, उसको अच्छे से समझिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। केंद्र सरकार ने ड्रोन के आयात पर बैन लगाने का फैसला ली किया है, ठीक है। इसमें किस क्षेत्र को अपवाद में रखा है? तो देखिए, केंद्र सरकार जो है वो ड्रोन के आयात पर, मतलब हमारा भारत देश है, इसमें हम लोग ड्रोन क्या करते थे, बाहर के देश से मंगाते थे, ठीक है, भारत देश में। तो इस पर जो देश है वो क्या कर दिया है, बैन कर दिया है कि ड्रोन हम लोग नहीं मंगा सकते, ठीक है। और ये किस क्षेत्र में के लिए मंगवा सकते हैं, तो इसका भी अपवाद है। हम आर ए एन डी, ठीक है, डिफेंस सिक्योरिटी, इन तीन क्षेत्र के लिए हम लोग विदेश से मंगा सकते हैं, केवल ये थ्री क्षेत्र। जैसे कि आर एन डी का मतलब हो गया रिसर्च एंड डेवलपमेंट, ठीक है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट, ठीक, इसको नोट कर लीजिएगा। तो ये तीनों चारों के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, मंगा सकते हैं, बाकी के लिए हम लोग नहीं मंगा सकते। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और ये जो बैन है वो कब किया गया है, तो 9 फरवरी को किया गया है 2022 को, ठीक, याद रखना। और इसमें जैसे सी बी यू ड्रोन जो है उसको बैन कर दिया गया है, सी के डी ड्रोन है उसको भी बैन कर दिया गया है, एस के डी ड्रोन है इसको भी बैन कर दिया गया है, ठीक है। ये तो आप लोग को पता होगा क्या है। सी बी यू का फुल फॉर्म होता है कॉम्प्लीटली बिल्ट अप, ठीक है, कॉम्प्लीटली बिल्ट अप, ठीक। और सी के डी इसका मतलब होता है कॉम्प्लीटली नॉक्ड डाउन, नॉकडाउन, ठीक है। और एस के डी का फुल फॉर्म होता है सेमी नॉकडाउन, ठीक है, सेमी, फिर बाकी इसको देख लेना, नॉकडाउन, ठीक। तो इस प्रकार इसका फुल फॉर्म होता है। और याद रखना जो इसके कंपोनेंट होता है, जो इसके पुर्जे होते हैं, उसको भी क्या कर दिया गया है, बन, बैन कर दिया गया है, ताकि कोई भी इसका पुर्जा भी मत मंगा सके। अब ठीक है, इतना तो आप लोग को पता चल गया कि इसको बैन कर दिया गया है ना, लेकिन ये भी आप लोग को समझना जरूरी है कि इसको बैन क्यों किया गया है, बैन करने का मेन रीजन क्या है, ठीक है, मेन रीजन क्या है। तो इसको बैन करने का मेन रीजन है मेड इन इंडिया को बढ़ावा देना, ठीक है, मेड इन इंडिया को बढ़ावा देना इसका मेन रीजन है। और जो घरेलू निर्माण होता है, घरेलू निर्माण उद्योग, इसको कायम करना है, क्योंकि जो ड्रोन है वो मेड इन इंडिया का ही आप लोग को खरीदना चाहिए। तो इसके लिए जो अभी बाजार है वो तीन दशमलव एट थ्री लाख करोड़, सॉरी लाख करोड़ का नहीं, थ्री पॉइंट एट थ्री हजार करोड़ का है, ठीक है, हजार करोड़ का भी आंका गया है, जो कि मेड इन इंडिया पे निर्धारित है। इसलिए अभी आप लोग मोटे तौर पे समझ सकते हैं कि मेड इन इंडिया को बढ़ावा देने के लिए किया गया है, ठीक है। और मेड इन इंडिया क्या है आप लोग को पता चल गया होगा, इसी की तुलना में चाइनीज ऐप को भी बंद किया गया है, ठीक। तो जितना भी एनालाइज आप लोग को बताऊंगा वो सभी आप लोग के काम का है, ठीक है। जरूरी नहीं है कि इसको डायरेक्ट पूछा जा सकता है, यदि आप लोग को भी पूछा जा सकता है कि एस के डी जो ड्रोन होता है इसका फुल फॉर्म क्या है, ये भी पूछा जा सकता है, या फिर सी, सी के डी इसका फुल फॉर्म क्या है, सी के डी ड्रोन का, है ना, ये भी आप लोग को पूछा जा सकता है। इसलिए एनालाइज को अच्छे से याद रखना, ठीक। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैज्ञानिक ल्यूक मॉन्टेग्नियर का निधन 8 फरवरी 2022 को हो गया। उन्हें किस वायरस की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार मिल चुका है? सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए ये जो है ये एक एक साइंटिस्ट है जिनको नोबल वायरस नोबेल पुरस्कार मिला गया है। किस वायरस के खोज के लिए? तो इनको मिला गया था, इन्होंने खोज किया था उन्नीस सौ तिरासी में एच आई वी वायरस, ठीक है, H I V virus, human immuno virus, ठीक है। ये किसका वायरस होता है? तो ये होता है एड्स का, ए I D S, ठीक है, एड्स का। एड्स का फुल फॉर्म क्या होता है पता है आप लोग को? ठीक है, तो एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, ठीक है, और इसका ह्यूमन इम्यूनो वायरस, ठीक। तो इस प्रकार इसका फुल फॉर्म होता है, याद रखना। तो इसके खोज के लिए इनको मिला हुआ था और उन्नीस सौ तिरासी में इन्होंने खोज किया था, ठीक है। और इनका निधन कब हुआ? तो 18 फरवरी 2022 को हुआ है। उस टाइम ये कितने, अभी कितने साल के थे? नवासी साल की उम्र में, ठीक।
और ये कहाँ के हैं? तो ये है पेरिस के, ठीक है। पेरिस कौन से कंट्री में आता है? तो पेरिस है फ्रांस, फ्रांस की राजधानी, ठीक है, पेरिस। तो ये कहाँ के? पेरिस फ्रांस के हैं, पेरिस फ्रांस, ठीक, याद रखना। नेक्स्ट है question number three, global digital skill ready readiness index, ठीक है, global digital skill readiness index 2022 में भारत का क्या स्कोर रहा है? तो देखिए इसका स्कोर क्या रहा है, इसको जानने से पहले ये जान लो कि इसको जारी कब किया गया था। तो इसको जारी किया गया था चार फरवरी, चार फरवरी 2022 को जारी किया गया था, ठीक है, याद रखना इसको, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये कितने देशों के बीच जारी किया जाता है? तो 19 देशों के बीच ये जारी किया जाता है। और किसको जारी किया जाता है? तो विश्व के सबसे बेहतर स्थान में से, सॉरी ये मतलब किस 19 देशों के मध्य जारी किया जाता है, ठीक है। लेकिन ये कौन-कौन से पॉइंट को जारी करता है, ये कहने का मतलब ये है कि ये क्या चीज को दिखाता है, रे, रेडीनेस इंडेक्स है ना। तो ये क्या करता है, जितने भी 19 देश हुए हैं जो लोकतांत्रिक देश है उसके डिजिटल जो ग्लोबल डिजिटल स्किल है, मतलब डिजिटल के क्षेत्र में इन्होंने कितना प्रोग्रेस किया है इसको दर्शाता है, मतलब इसको पॉइंट देता है। 100 नंबर रहता है जिसमें से ये इन जो देश है उन लोग को क्या करता है, पॉइंट देता है कि उन लोग डिजिटल स्किल, डिजिटल जो क्षमता है उसके कितना आगे डेवलप हुए हैं, ठीक है। तो इसमें हम लोग भारत देश को कितना पॉइंट मिला है, तो भारत देश को तिरसठ पॉइंट पॉइंट मिला है, जो कि विश्व का सबसे बेहतर अभी तक का रिकॉर्ड है, ठीक है। सबसे बेहतर मतलब नंबर वन में है भारत, ठीक है। भारत का तिरसठ पॉइंट हो गया, ठीक। और उसी प्रकार ब्राजील का कितना मिला है, ब्राजील का वो मिला था तिरपन, ये सेकेंड नंबर में है। थर्ड नंबर में अड़तालीस पॉइंट वाला है, अड़तालीस पॉइंट में किसको मिला था, मेरे ख्याल से थाईलैंड को मिला था, ठीक है, थाईलैंड को, ये तीसरा नंबर में है, ठीक है। और चौथा नंबर में सैंतालीस नंबर वाला है जो कि मैक्सिको को मिला है, ठीक है, मैक्सिको को, याद रखना इसको। और पांचवा नंबर में, पांचवा नंबर में मेरे ख्याल से अर्जेंटीना है जिसको 41 मार्क्स मिला हुआ है 100 में से ना, ग्लोबल डिजिटल स्किल के तहत, ठीक। जिसको कौन जारी करता है, तो इसको रेडीनेस इंडेक्स, मतलब रेडीनेस इंडेक्स भी बोलते हैं, ठीक है। इसको जो भी कमेटी होगा वो जारी करता है, ठीक। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, कश्मीर मामले पर विवादित सोशल मीडिया पोस्ट की वजह से किन ग्लोबल कंपनियों ने भारत से माफी मांगी? बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जिन लोग पेपर वगैरह पढ़ते होंगे उन लोग को पता होगा, ठीक। तो इसका जो राइट आंसर आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, उपरोक्त सभी, ठीक है। जो ह्युंडई और किया मोटर्स है और के एफ सी है, के एफ सी, ठीक, बहुत फेमस है, ठीक है, के पी, सॉरी, के एफ सी और जो मैकडोनाल्ड्स ये है, ठीक, पिज़्ज़ा हट, ये क्या है, ये सब एक प्रकार का खाने पीने वाला वो है। और हुंडई मोटर्स है, ठीक है, जो कि वाहन वगैरह बनाता है, ठीक। तो ये सभी लोग भारत देश से माफ़ी मांगे हैं। क्यों मांगे हैं माफ़ी? तो इन्होंने देखिए, इसको जानने से पहले ये जान लीजिए कि जो पाकिस्तानी प्रोपेगेंडा होता है उन लोग क्या करते हैं, उसके तहत पाँच फरवरी को, पाँच फरवरी को क्या मनाते हैं, कश्मीर एकजुटता दिवस मनाते हैं। कौन मनाते हैं? तो पाकिस्तानी प्रोपेगेंडा के अनुसार पाँच फरवरी को वहाँ कश्मीर एकजुटता दिवस मनाया जाता है, जिस दिन क्या रखा जाता है, जिस दिन छुट्टी रखा जाता है और उस दिन जुलूस निकाला जाता है, ठीक है, सरकार के द्वारा जुलूस निकाला जाता है। तो इसी के तहत ये जो है, इसके जो इन्फ्लु-, इन्फ्लुएंसर वगैरह है, जितने भी इसके मार्केटिंग वाले हैं, उसमें से क्या कमेंट कर दिए थे, एक ट्वीट कर दिए थे जिसमें लिखा हुआ था Kashmir belong to the Kashmiris, ठीक है, Kashmir belongs to the Kashmiris. इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब हो गया कि कश्मीर जो बिलोंग किससे करते हैं, कश्मीरीज लोग कश्मीर में बिलोंग करते हैं, जो कि क्या है, एक तरह से गलत है, ठीक है। Kashmir to the belongs Kashmiris, ये एक सेंस में गलत है, क्योंकि कश्मीर किसका हिस्सा है, कश्मीर भारत देश का हिस्सा है ना, इंडिया में आता है, ठीक है। भले पाली-, पाकिस्तान वाले लोग अपना समझते रहें, मूर्ख लोग तो समझेंगे ही, ठीक है। ये किसका है, इंडिया का है, पाकिस्तान इंडिया का, ठीक, सॉरी, हाँ पाकिस्तान भी इंडिया का ही है ना, कश्मीर तो अभी फिलहाल इंडिया में आता है, पाकिस्तान भी इंडिया का ही है, लेकिन इन लोगों को क्या कर दिया गया है, अलग भाई बंटवारा हो गया है, समझिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, क्वाड मंत्री स्तरीय बैठक किस शहर में फरवरी 2022 में आयोजित की गई है? तो देखिए जो क्वाड मंत्री, जैसे कि आप लोग को पता होगा कि टोक्यो में, टोक्यो में क्वाड का जो मुख्य सदस्य है, जैसे देखिए अमेरिका का राष्ट्रपति, ठीक है, भारत देश का प्रधानमंत्री, जापान का प्रधानमंत्री और ऑस्ट्रेलिया का प्रधानमंत्री, ये चारों जो मुख्य सदस्य हैं, इन लोग का मीटिंग कहाँ हुआ था, टोक्यो में हुआ था। लेकिन यहाँ बोला गया है मंत्री स्तरीय बैठक, तो मंत्री स्तरीय बैठक हुआ था ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में। तो ऑस्ट्रेलिया के कहाँ हुआ था, तो वो हुआ था मेलबर्न में, जो कि मेलबर्न कहाँ आता है, ऑस्ट्रेलिया में आता है, ठीक है, जिसमें अमेरिका के विदेश मंत्री, लिख लीजिएगा, ठीक है। अमेरिका का भी विदेश मंत्री कौन है? तो अमेरिका का विदेश मंत्री है एंटनी ब्लिंकन, एंटनी ब्लिंकन है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया का विदेश मंत्री कौन है? शॉर्टकट में लिख रहा हूं, लिख लेना, ठीक है, मॉरिस पायने। ये कहाँ की है, कहाँ के हैं? ऑस्ट्रेलिया के। भारत के विदेश मंत्री कौन है? तो एस जयशंकर, ठीक है, एस जयशंकर। और जापान के, जापान के विदेश मंत्री कौन है? तो योशियास हयाशी, ठीक है, वाई हयाशी लिख देता हूं, ठीक है, योशियास हयाशी। ये कहाँ के हैं? जापान के विदेश मंत्री है। तो इन चारों मंत्रियों का बैठक हुआ था जिसको बोला गया क्वाड बैठक। वो कहाँ हुआ था? तो वो हुआ था मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। क्वाड का मतलब तो आप लोग को पता होगा, क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग, जिसको बोला जाता है क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग, ठीक है। नोट कर लीजिएगा इसका मीनिंग क्या, इसको, ठीक। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, वर्ष 2020 में कुल 1.53 लाख लोगों ने सुसाइड किया, यह रिपोर्ट किस सरकारी संगठन ने जारी किया? तो ये क्या है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखना। जितने लोग बीमारी से नहीं मर रहे हैं, ठीक है, बीमारी से नहीं मर रहे हैं, उतने ज्यादा लोग सुसाइड से मर रहे हैं, ठीक है। मतलब बीमारी से मरने वाले की तुलना कम है, सुसाइड से मरने वाले की तुलना ज़्यादा है। तो 2020 में 1.53 लाख लोग सुसाइड से मरे हैं और इन लोग जितने लोग भी सुसाइड से मरे हैं उसमें से बाकी लोग, जिन लोग का अलग-अलग रीज़न हो सकता है, उन लोग को मैं नहीं बोल सकता कि किस रीज़न से वो हुए हैं, लेकिन जितना भी स्टूडेंट वगैरह हुए हैं फेलवर की दृष्टि से यदि मरे हैं तो उन लोग से मूर्ख व्यक्ति कोई हो नहीं सकता, ठीक है। क्योंकि ज़िंदगी इतना बड़ा है कि आप लोग जी नहीं सकते ढंग से, है ना। ज़रूरी नहीं है कि किसी भी एग्ज़ाम में यदि आप लोग फेल हो गए, आईआईटी में आप लोग फेल हो गए, ठीक है, इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी या एमबीबीएस जो नीट का एग्ज़ाम होता है इसमें आप लोग फेल हो गए, यूपीएससी आईएएस के एग्ज़ाम में फेल हो गए, इसका मतलब ये नहीं है कि आप लोग को मर जाना है, ठीक है। या फिर कोई प्यार वगैरह में आजकल जवानी का जोश चढ़ रहा है इसके वजह से मर जाए तो उसका कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। यदि एक धोखा दी है तो दूसरा आएगी, टेंशन मत लेना, ठीक। या लड़की हो या लड़का हो, जो भी हो, अभी प्यार मोहब्बत वगैरह से दूर रहना जितना ज़्यादा हो सके, कैरियर पे अभी ध्यान देना, है ना। आप लोग को यदि जॉब नहीं मिल रहा है, सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है, तो भी अच्छे से तैयारी करते रहे। और जिन लोग के यदि घर में फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं है, उन लोग उन लोग क्या करना, देखना भी बहुत सारे ऑनलाइन इनकम सोर्स है, ठीक है। आप लोग ब्लॉगिंग करके इनकम कर सकते हैं, यूट्यूब में, यूट्यूब से इनकम कर सकते हैं, बहुत सारे इनकम करने का तरीका है, ठीक है। तो सुसाइड वाला कभी सोचना भी मत कोई, ठीक, चाहे कुछ भी रीजन हो, है ना। जो कि मुसीबत आता है, मुसीबत हम लोग को क्यों आता है? मुसीबत हम लोग को मजबूत बनाने के लिए आता है, ठीक है। मुसीबत हम लोग को कमजोर नहीं, मजबूत बनाने के लिए आता है। और जिन लोग मजबूत बन जाते हैं उन लोग खरे निखर जाते हैं, उन लोग हिस्ट्री क्रिएट करते हैं, इतिहास रचते हैं, ठीक है। तो आप लोग इतिहास रचना, ठीक। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एनसीआरबी। एनसीआरबी जो है ये रिपोर्ट जारी करता है, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, national crime record bureau. NCRB का फुल फॉर्म होता है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो, ठीक है। ये गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है, किसके, होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है, ठीक है, याद रखना, होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत। और ये जो रिपोर्ट का नाम क्या है पता है, इस रिपोर्ट को फुल, इसका फुल नाम क्या होता है, तो accidental death and suicide report बोला जाता है, ठीक है, इन इंडिया इसको बोला जाता है accidental death and suicides in India report, ठीक है, ये बोला जाता है। इसको नोट कर लीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये तो आप लोग को पता चल गया कि देखिए कि कितने लोग अभी तक में सुसाइड से अपना जान गंवाए हैं। तो 2018 का यदि आंकड़ा हम लोग देखें तो एक लाख चौंतीस हजार पाँच सौ सोलह के आसपास है, ठीक है। और 2019 यदि देखें तो एक लाख उनतालीस हजार एक सौ तेईस के आसपास है। और 2020 में यदि देखें तो एक लाख तिरपन हजार है, ठीक है, तिरपन हजार बावन के आसपास है, ठीक है। इस प्रकार है ये, भले इसमें पाँच दस का आंकड़ा अड़क फड़क हो सकता है, ठीक है, उतना मेरे को भी कंफर्म याद नहीं है, लेकिन ये जो पाँच सौ एक सौ है ये फिक्स है। बाकी ये जो इकाई और दहाई संख्या है इसमें से पाँच दस का आंकड़ा अड़क या कम या ज़्यादा हो सकता है, उसको आप लोग समझिए। सीजी से बिलोंग करता हूँ इसलिए आप लोग को सीजी भाषा भी कुछ कुछ सुनने को मिल जाएगा, जिस पे आप लोग थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो इसमें आप लोगों को क्या पता चल रहा है कि जो 2018 है, 19 से 20 है, इसमें क्या देखने को मिल रहा है, इसमें देखने को मिल रहा है कि इसकी जो मृत्यु दर है वो बढ़ रहा है, है ना। तो इसमें जो मेन चीज़ है वो बढ़ रहा है। ये भी आप लोग को क्वेश्चन मिल सकता है कि जो सुसाइड रिपोर्ट जारी किया गया है उसमें पिछले दो पिछले दो तीन सालों से जो मृत्यु दर है वो घट रहा है कि बढ़ रहा है? तो आप लोग को ऑप्शन दे दिया जाएगा, घट रहा है, दूसरा बढ़ रहा है, तीसरा क्या है, सामान्य है, चौथा इनमें से कोई नहीं, तो बढ़ रहा है टिक लगाना, ठीक है। ये आंकड़ा के अनुसार अभी जितना भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है सब डायनेमिक क्वेश्चन पूछा जा रहा है, स्टेटिक क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है। स्टेटिक मतलब होता है चार ऑप्शन दिए, ये तरीके से नहीं पूछा जा रहा है, ठीक है। आप लोग के लिए एक क्वेश्चन है एक सरल सा, जैसे कि आप लोग को पता होगा कि भारत देश का समुद्री समुद्री यात्रा का खोज किसने किया, वास्को डी गामा ने किया। ये तो आप लोग को सबको पता हो गया होगा, लेकिन अभी तरीके अभी जो एग्जाम होगा आप लोग का Hostel Warden का, इसमें इस टाइप से स्टेटिक पूछा जाएगा कि जो वास्को डी गामा भारत का खोज तो किया है, लेकिन जो पुर्तगाली लोग हैं इन लोग को क्या जरूरत पड़ गया जिसके कारण भारत में ये समुद्री मार्ग की खोज किया है, ठीक है। या समुद्री मार्ग की खोज करने के टाइम क्या-क्या कठिनाई आया वो आप लोग को ऑप्शन में दे दिया जाएगा। इस टाइप से आप लोग को क्या पूछा जाएगा, तो इस टाइप से घुमा के पूछा जाएगा, याद रखना, ठीक है। अभी पूरा सब डायनेमिक होते जा रहा है ना, जितने लोग भी सीजीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं उन लोग ध्यान दे के चलना, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, न्यूजीलैंड ने जम्मू कश्मीर के किस क्षेत्र में सहायता प्रदान करने में सहयोग ज्ञापन एमओसी पर साइन किया है? तो ध्यान रखना कि जो न्यूजीलैंड है ये दूसरे नंबर का देश है जो कि जम्मू कश्मीर के साथ समझौता किया है, मतलब सहयोग ज्ञापन में साइन किया है। इससे पहले यूएई किया था, ठीक है, यूएई किया था, ठीक। इसके बाद दूसरे नंबर पे न्यूजीलैंड किया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फार्मिंग, ठीक है, ऑप्शन बी फार्मिंग। और इसके अतिरिक्त क्या किया गया है, तो भेड़ पालन के लिए भी किया गया है, ठीक है, भेड़ पालन पे भी किया गया है, ये इसका राइट आंसर है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। और ये किसके किसके बीच किया गया है, तो न्यूजीलैंड के जो जी जी फाइव होता है कि जी टू होता है, किसी को याद है? याद होगा तो कमेंट करके बताना, मेरे ख्याल से जी टू जी होता है, ठीक है। जी टू जी के जो कार्यकारी निदेशक है, ठीक है, मिसा मोनिक्स ओपी, मिसा मोनिक्स ओपी, ठीक है, याद रखना। ओपी को इस टाइप से आप लोग पढ़ना, ओपी वैसे मत पढ़ देना, ठीक है, इंग्लिश का। इनके बीच हुआ था। और जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल, अभी जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल कौन है, तो यहाँ के उपराज्यपाल है, कमेंट करके बताना, ठीक है, एम एस है, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में आप लोग को बता दिया कौन है, कमेंट करके बताना। देखते हैं आप लोग ज़्यादा व्यू भी नहीं आ रहे, इसलिए मेरे को वीडियो डालने में अच्छा नहीं लग रहा है। जितना ज़्यादा हो सके शेयर कीजिएगा ताकि व्यू आए, जितने ज़्यादा लोग को फ़ायदा मिलेगा उतना ही ज़्यादा पढ़ाने में अच्छा लगेगा। एक दो लोग पढ़ रहे हैं तो भी कोई बात नहीं है।
लेकिन बाकी लोग को भी शेयर जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं next question number eight. Supreme court ने रवि चोपड़ा को किस प्रोजेक्ट के लिए उच्च अधिकारी समिति का अध्यक्ष बनाया था जिससे उन्होंने इस्तीफा दे दिया? तो चार धाम, ठीक है, इसका आंसर क्या आ जाएगा? चार धाम। तो जो रवि चोपड़ा है ये कौन थे? तो ये थे पर, पर्यावरण सॉरी पर्यावरणविद, ठीक है, पर्यावरणविद थे। चार धाम, इसका मतलब ये नहीं है कि चार धाम जो चारों धाम है उत्तर में, ठीक है, बद्रीनाथ, दक्षिण में रामेश्वरम, इस टाइप से नहीं, ठीक है। ये जो चार धाम है ये है उत्तराखंड में चार धाम सड़क चौड़ीकरण परियोजना, ठीक है, सड़क चौड़ीकरण परियोजना, इसके लिए अध्यक्ष बनाए हुए थे, जिसके वजह से उन्होंने इस्तीफा दे दिया, मतलब उनको काम शायद पसंद नहीं आया होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, आरबीआई ने द्विमासिक मैट्रिक नीति bi monthly monetary sorry monetary policy समीक्षा फरवरी 2022 में रेपो रेट बदलाव नहीं किया। यह रेपो रेट दर कितना था, ठीक है, बदलाव किया कि नहीं किया आएगा, यह रेपो रेट दर कितनी है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो पहले ये जान लीजिए रेपो रेट क्या होता है। तो देखिए आप लोग बैंक से क्या लेंगे, लोन लेंगे, ठीक है, लोन मतलब लेंगे नहीं बोल रहा हूं, मान लीजिए कोई भी है जो बैंक से लोन लेता है, ठीक, लोन लेता है, वो क्या करता है, बैंक को फिर वापस चुकाएगा तो कुछ परसेंट ब्याज के तौर पे चुकाता है, है ना। मान लीजिए कोई एसबीआई बैंक से लोन लिया, वो ब्याज के तौर पे चुकाएगा, तो उसी प्रकार जो बैंक है वो भी लोन लेता है, वो किससे लोन लेता है, तो वो लोन लेता है आरबीआई से, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से, इससे लोन लेता है। तो एसबीआई भी उसको क्या करेगा, आरबीआई को ब्याज से चुकाएगा, ठीक है। तो ये जो होता है ब्याज, जितना ब्याज के दर से एसबीआई जो भी बैंक होगा वो आरबीआई को चुकाएगा, उसको बोला जाता है रेपो दर, ठीक है, रेपो रेट। रेपो रेट मतलब रेपो दर, रेट मतलब क्या होता है, रेट मतलब दर होता है ना, तो उसको बोला जाता है, उसी ब्याज को बोला जाता है रेपो रेट। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा चार प्रतिशत, ठीक है। जो बैंक आरबीआई को ब्याज देता है उसको बोला जाता है रेपो रेट, ठीक है। इसी प्रकार देखिए जो रिवर्स रेपो रेट होता है वो क्या होता है, तो मान लीजिए आरबीआई आरबीआई के पास यदि ज्यादा पैसा हो गया तो वो क्या करता है, यदि हमारे पास ज़्यादा पैसा हो जाता है कैश तो हम लोग बैंक में जमा करते हैं। उसी प्रकार यदि आरबीआई के पास ज़्यादा पैसा हो जाता है तो वो आरबीआई सॉरी एसबीआई के पास यदि ज़्यादा पैसा हो जाता है तो वो क्या करता है, अपने पास रखता है, ठीक है, और देखता है आरबीआई निगरानी करता है, यदि बाजार में, ठीक है, बाजार में मतलब जो मार्केट है इसमें नगद पैसा, जो नगद कैश होता है वो ज़्यादा मात्रा में होता है, तो ये क्या करता है, रिवर्स रेपो रेट बढ़ा देता है। रिवर्स रेपो रेट बढ़ा देता है, कहने का मतलब है यदि अब देखिए बाजार में नगद ज़्यादा हो गया तो यदि हम लोग एसबीआई में जमा करने लगे तो हम लोग को पाँच परसेंट मिलने लगा, ठीक है, और पहले जमा करते चार परसेंट, तो एक परसेंट बढ़ा दिया ना। तो इस प्रकार एसबीआई भी क्या करेगा, आरबीआई में जमा कर देगा, जिससे जिसके वजह से आरबीआई भी इनको ब्याज देगा एसबीआई को, ठीक है। जो आरबीआई है ये भी क्या करेगा, एसबीआई को ब्याज देगा, उसको बोला जाता है रिवर्स रेपो रेट। मतलब यदि इसको सरल भाषा में आप लोग को समझाना होगा तो देखिए ये आरबीआई है, ठीक है, और ये मान लीजिए कोई भी बैंक है, जैसे एसबीआई ले लिया मैं एग्जांपल के तौर पे। यदि आरबीआई से एसबीआई लोन लेता है तो जिस परसेंट में और एसबीआई लोन को चुकाता है उसको बोला जाता है रेपो रेट, ठीक है। और यदि एसबीआई के पास ज़्यादा नोट हो जाता है, ज़्यादा करेंसी हो जाता है, या बाजार में ज़्यादा करेंसी हो जाता है, तब आरबीआई उस ज़्यादा नगद को अपने में रखना चाहता है, ठीक है, क्योंकि महंगाई ना बढ़े बोल के, इसलिए बोलता है कि तुम अपना पैसा हमारे पास जमा कर दो, बैंक को बोलता है, और हम इसके बदले तुमको ब्याज देंगे, तुम जितना पैसा जमा करोगे उतना परसेंट हम आपको ब्याज देंगे बोलता है। तो उसी को बोला जाता है रिवर्स रेपो रेट, ठीक है, समझ में आ गया ना। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, इजराइल और किस देश ने राजनयिक संबंध, इजराइल और किस देश ने राजनयिक संबंध डिप्लोमेटिक रिलेशन के 30 साल पूरा होने पर 29 जनवरी को जश्न मनाया है? तो वह है भारत देश, ठीक है। ये 29 जनवरी उन्नीस सौ बयानबे को, ठीक है, 29 जनवरी उन्नीस सौ बयानबे को राजनयिक संबंधों का जो चलन है वो स्थापित हुआ था इजराइल और भारत देश के बीच। और इसको लेकिन मान्यता, सॉरी हाँ, इस दिन स्थापित हुआ था, ठीक है। और इसको मान्यता कब से मिला हुआ था? तो उनतीस सॉरी उन्नीस सितंबर सितंबर 1950 को मान्यता दिया गया था, लेकिन वो प्रॉपरली स्थापित नहीं हो पाया था। लेकिन 29 जनवरी उन्नीस सौ बयानबे को स्थापित हो गया, तो 29 जनवरी को जश्न मनाया गया उसी की अपेक्षा में, 30 साल पूरे होने की अपेक्षा में, ठीक है, भारत देश, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं, भारत ने फ्री फायर सहित कितने चाइनीज ऐप को फरवरी 2022 में बैन कर दिया? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? वो आ जाएगा डी 54 ऐप को, ठीक है। और ये किसके सिफारिश पे किया गया है? तो होम मिनिस्ट्री के सिफारिश पे किया गया है। इसको कौन किया गया है? तो मैं it M A I T sorry M E I T रहता है, फिर कैपिटल वाई, इसने किया हुआ है आईटी की धारा, ठीक है। आईटी की धारा जो एक्ट होता है किसके अंतर्गत आता है? 69 ए के अंतर्गत आता है, ठीक है। इसके तहत इसको बैन किया गया है, ठीक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 12, इसरो ने वर्ष 2022 के पहले अंतरिक्ष मिशन में किन तीन सैटेलाइट को P S L V C fifty four rocket से लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? वो आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए E O S four, I N S two T D और इंस्पायर सेट वन, ठीक है, इसको क्या किया हुआ है, लॉन्च किया है 2022 में P S L V C twenty two के द्वारा, ठीक है, लॉन्च किया गया है। और कब किया गया है? तो 14 फरवरी 2022 को किया गया है। और इस टाइम चेयरमैन कौन थे? तो इस टाइम चेयर थे, चेयरमैन थे एस सोमनाथ, ठीक है, एस सोमनाथ चेयरमैन थे किसके? इसरो के, ठीक है। और देखिए कहाँ से लॉन्च किया गया है? तो लॉन्च किया गया है सार से, ठीक है, सार से लॉन्च किया गया है, याद रखना बहुत ही ज्यादा। सार का फुल फॉर्म क्या होता है? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, ठीक है, हिंदी में इसका फुल फॉर्म होता है ना सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, जो कि कहाँ आता है? आंध्र प्रदेश में आता है, श्रीहरिकोटा, ठीक है। और ये जो ये जो मिशन सैटेलाइट है, इसकी ऊंचाई की कितने ऊंचाई पे इसको स्थापित किया गया है? तो इसकी ऊंचाई पे स्थापित किया गया है दो सॉरी पाँच सौ उनतीस किलोमीटर की ऊंचाई पे इसको स्थापित किया गया है सन सिंक्रोनियस पोलार ऑर्बिट में, ठीक है, सन सिंक्रोनियस पोलार ऑर्बिट में इसको स्थापित किया गया है, ठीक। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिए, इसको तो आप लोग नोट कर लीजिएगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसको जरूर पूछेगा, ठीक है, इसको 95% पूछने का संभावना है, ठीक। और इसका वजन देखिए तो इसका जो वेट है, वजन है, वो है 1700 केजी, ठीक है, नोट कर लीजिएगा, बता रहा हूं। और इसका जो मिशन, अ, कितने साल के लिए भेजा गया है? 10 साल के लिए इसको भेजा गया है, ठीक है, 10 ईयर के लिए। और ये किस प्रकार का सैटेलाइट में आता है? तो ये रडार इमेजिंग सैटेलाइट के अंतर, अ, में आता है, ठीक है, रडार इमेजिंग सैटेलाइट इसके अंतर्गत आता है, ठीक है। मतलब ये क्या करता है, मौसम को हाई क्वालिटी जो रेंज होता है मौसम का, उसमें हाई क्वालिटी रेंज देता है, हाई क्वालिटी इमेज देता है, ठीक है। मतलब किसी भी फील्ड में कृषि वगैरह, बाढ़ग्रस्त इलाका वगैरह हो गया, उसमें ये क्या करेगा, हाई रिजोल्यूशन में इमेज प्रोवाइड करेगा, जिससे कि वहाँ राहत जो है वो उस इमेज के तरीके से अच्छे से समझ के उसके अनुकूल पहुंचाया जा सके राहत, ठीक है। और इसका उपयोग सबसे ज़्यादा होगा कृषि के क्षेत्र में, फॉरेस्ट्री के क्षेत्र में, इस तरीके से अन्य और भी क्षेत्र हैं जिसमें इसका यूज ज़्यादा होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 13, केंद्र सरकार ने ट्रांसजेंडर समुदाय और भिखारियों के लिए कौन सी योजना शुरू किया है? तो इसके लिए योजना शुरू किया गया है, तो इसको जानने से पहले इसके नाम पे और यही मतलब जो इस, इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, इस्माइल आ जाएगा, ठीक है। तो इस्माइल नाम से और भी योजना शुरू किया गया था, लेकिन वो क्या है, इसको रीलॉन्च किया गया है, ठीक है। जो स्माइल योजना है इसको रीलॉन्च किया गया है 12 फरवरी 2022 को, ठीक है। 12 फरवरी 2022 को नोट कर लीजिएगा, जितना भी की पॉइंट आप लोग को बता रहा हूं उसका। स्माइल का फुल फॉर्म क्या होता है, इसका स्पेलिंग क्या होता है, S M I L E, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म लिख लीजिएगा, support, support for marginalise individual for livelihood लिख लीजिएगा, ठीक है, लाइवलीहुड एंड इंटरप्राइज, ठीक है। स्माइल का फुल फॉर्म है ये जो योजना सॉरी यो, हाँ योजना है जो कि ट्रांसजेंडर समुदाय और भिखारी के लिए बनाया गया, इसका फुल फॉर्म है, ठीक है। और इसके लिए पाँच साल तक का वो किया गया है, 2021-22 से 2025-26 तक किया गया है, पाँच साल के लिए, ठीक है। और देखिए इसके लिए कितना लागत किया गया है, तीन सौ पैंसठ करोड़ रुपए इसके लिए लागत किया गया है, ठीक। और देखिए ट्रांसजेंडर के लिए इसमें सबसे अधिक क्या फायदा मिलेगा, तो ट्रांसजेंडर जो छात्र है उसको छात्रवृत्ति मिलेगा, ठीक, छात्रवृत्ति मिलेगा। और पीएम, पीएम दक्ष जो योजना है ना, D A K S H, ठीक है, पीएम दक्ष योजना के तहत कौशल विकास भी किया जाएगा और इनके जो आजीविका है, जो आजीविका का साधन है उसको भी बढ़ाया जाएगा, ठीक है। और पीएम जय एक योजना चलता है जिसके तहत इनको क्या मिलेगा, समग्र चिकित्सा वगैरह जो भी जितना भी विस्तृत चिकित्सा पूरा मतलब चिकित्सा का वो मिलेगा, ठीक है, चिकित्सा का लाभ मिलेगा, ठीक। और उसी प्रकार भिखारी को क्या लाभ मिलेगा, तो भिखारी को इसमें मिलेगा पुनर्वास, जो भी उसके रहने खाने का ज़रूरत है वो मिलेगा और उसको अच्छी शिक्षा मिलेगा, ठीक। जो भी बोल रहा हूँ उसको लिखिएगा क्योंकि मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, महाराष्ट्र सरकार ने कैंसर की रोकथाम के लिए किस पहल की शुरुआत किया है, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा होप एक्सप्रेस, ठीक है। होप एक्सप्रेस का किया हुआ है, ये एक गाड़ी है जो कि घर घर जाके क्या करेगा, इलाज करेगा, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन और लास्ट क्वेश्चन जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना, जितना भी ये पंद्रह क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखना। ई आई यू डेमोक्रेसी इंडेक्स दो हज़ार इक्कीस में भारत के स्थान बताएं, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, फोर्टी सिक्स। इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी सिक्स। इसका फुल फॉर्म क्या होता है, इकोनॉमी इंटेलिजेंस, ठीक है, इसको बोला जाता है इकोनॉमी इंटेलिजेंस, ठीक, यूनिट, यू से हो गया यूनिट, ये इसका फुल फॉर्म है। ये एक लंदन बेस्ड संगठन है, ठीक है, लंदन का है ये, लंदन बेस्ड क्या है, ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। तो देखिए जो लोकतंत्र सूचकांक होता है, डेमोक्रेसी इंडेक्स मतलब होता है, इसका हिंदी मीनिंग होगा लोकतंत्र सूचकांक। ये एक सौ सड़सठ देशों का सूचना वो मतलब क्या करता है, इंडेक्स जारी करता है, ठीक है। जिसमें क्या बोला गया है कि 21 जो देश है वो ही केवल लोकतांत्रिक देश है, पूर्ण लोकतांत्रिक देश है। बाकी एक सौ सड़सठ तो लोकतांत्रिक है ही, लेकिन 21 पूर्ण लोकतांत्रिक देश है, ठीक है। एक सेकेंड ना, हाँ ठीक, तो ये 21 पूर्ण लोकतांत्रिक देश है। इसमें फर्स्ट में कौन सा आएगा, फर्स्ट में नॉर्वे है, ठीक है। सेकेंड में कौन सा है, न्यूजीलैंड है। थर्ड में कौन सा है, फिनलैंड है। इस प्रकार थर्ड में फिनलैंड है, उसके बाद 46 रैंक में इंडिया का है, ठीक है। तो इंडिया का रिकॉर्ड देख लीजिए तो 2021 में आया है 46 रैंक आया है, 2022 में 53 रैंक था, सॉरी 2020 है, ठीक है। उसके बाद 2019 में इक्यावन रैंक था, ठीक है। और पाकिस्तान का भी रैंक कौन सा है, तो पाकिस्तान का भी रैंक है 104, नेपाल का सॉरी 104 है ना ये, नेपाल का रैंक है 101, भूटान का रैंक है इक्यासी, श्रीलंका का रैंक है सड़सठ, बांग्लादेश का रैंक है 75। इस प्रकार रैंक जारी किया गया हुआ है, ठीक है। और इसका जो रैंक का आधार है, रैंक तो जारी कर देता है, लेकिन रैंक किस आधार पे जारी करता है वो देख लीजिएगा, ठीक है। तो इसका जो रैंक का आधार है वो है पांच आधार होता है इसका, ठीक है, पांच आधार होता है। पहला है चुनावी प्रक्रिया, नोट कर लीजिएगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन में इसी को बना के दे देगा, चुनावी प्रक्रिया। दूसरा है सरकार की कार्य प्रणाली, सरकार की कार्य प्रणाली, ठीक है, कि कार्य प्रणाली कैसा होता है, चुनावी प्रक्रिया कैसा होता है, ठीक है। उसी प्रकार तीसरा है राजनीतिक भागीदारी, तो राजनीतिक भागीदारी कैसा होता है विदेश लेवल पे, ठीक है, और जो उसका अंदर का है वो, ठीक है, मतलब कंट्री लेवल पे। और जो फोर्थ होता है वो होता है राजनीतिक सांस्कृतिक, राजनीतिक सांस्कृतिक, ठीक है, ये इसका फोर्थ है। चार आधार, बस चार ही आधार अभी मेरे को याद आ रहा है, ठीक है, बाकी पांचवा का याद नहीं आ रहा होगा, जिसको मैं आप लोग को कमेंट के टॉप सेक्शन में कमेंट करके बता दूंगा, ठीक है, या जिन लोग को पता होगा उन लोग कमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि इसका मेरे को चार ही अभी पता है, ठीक है, पांचवा याद नहीं है, ठीक। तो ये जो 50 प्रश्न है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। 15 प्रश्न आप लोग के एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। जाने से पहले लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, और यदि वीडियो पसंद आए तो कमेंट करके जरूर बताइएगा कि वीडियो अच्छा है, ताकि मोटिवेट हो और जितना जल्दी हो सके वीडियो अपलोड किया जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही।